गुरू के वचनों को केवल कानों से नहीं मन की गहराई से सुनना एक-एक वचन को हर्दे में उतारना और सपर आच्रन करना ही गुरू के वचनों का सम्मान होता है नहुं आपके साथ पृतिषन दा एक बार फिर हाजिरू सवाल जवाभ सत्र की नई वीडियो के साथ को दूर करने के लिए बाबा जी से खुल कर प्रशन पूचते हैं जिस पर बाबा जी उधार और पूर्वक उत्तर देते हुए उनकी मन की शंकाओं को शाम करते हैं इस वीडियो में भी साथ संगत ने संद महात्मा प्रमु गुरु बाबा गुरिदर सिंग डिलो जी से सवाल किसी वजय से सुसाइड कर लेता है क्या वो उसका पिछला करम था है है अपना अगला करम बना रहा है? हम किसी भी मजभ को लेलें सब से जो बड़ गुनाहा है वो प्रम हो गजाता है क्यांकि सूसाइड का म Geniuspad का मतलब है कि जो मalik ढ़ता है लु मार ओमारी किसमत में लिग तो मालक ने कोई भी बास्तादी है. अब कही भारी इंसान जल्दबाzi कर जाता है. ऐस जल्दबाजी में वो सोचता है, ऐसे नहीं, ऐसे होना चाहिये था, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिये था, और क्यूंकि वो नहीं हो रहा, तो वो ऐसा कदम उठा लेता है। हर एक चीज का हल है। हर एक चीज हमें ना कुछ ना कुछ जिंदगी में सिखाती है। मगर सीखने की भी तो ताकत होनी चाहिए ना। और अगर हम अपनी मन मर्जी करेंगे, हमारी मर्जी तो चल नहीं सकती है। अब दुनिया में इतने लोग हैं, अगर हरेक की मर्जी चलेगी तो यहां तो तबाही मत जाएगी। तो हमने मन के ऐसी अवस्ता बनानी हैं कि जो हम चाहते हैं कभी होगा और कभी नहीं होगा। और हमें वो तसलीम करना चाहिए। और हरेक सोके हां तो हमुड़ से बैठे हैं.. हरेक जाना कहा कि ने, बहुड अब मेरी मर्जी चलेगा है। एक चोटा देश थे प्रांत लेएं, तो भर चाहिएं, धर लेएं... एक परीवार में सभी मर्जी चल सकती है। कभी होगी, कभी नहीं होगी। तो we have to come to terms with that. And it's only when we are not able to come to terms with that, then we take this history step, which is something we should all avoid. You see, उस्तिन भी बात की थी कि self-pity, all this stems from self-pity. Self-pity is the biggest indulgence. None of us can afford it. So never indulge in self-pity. Thank you, Baba Ji. Sure, when we raise our thoughts, what can we do, that our thoughts can be better, or at least we can manage our control? Look, our mind is very impressionable. Our mind is very quickly. Now, the mind has raised the mind, whether it is conscious or subconscious mind, it has raised the mind. Now, there is a memory of the computer. When you buy the computer, the computer's memory is empty. So you do a programming. So whatever input is higher, the output will be higher. So whatever you have funded, the output is higher. So whatever our thoughts are, our habits are, if there is no one input that has already, then the habits are already. Now, we have now developed a feeling, कि हमारे मन में कई चीजें गल्थ हैं, नेगटिव हैं, और हमने इनको मिटाना है। अब वो एक दम इतना असान भी नहीं है, कि आप डिलीट बटन प्रेस कर दें और वो निकल जाएंगी। क्योंकि वो हमारी सोच का एक हिस्सा बन गई है। अब पानी का गिलास लेके उसमें आपने लाल सियाही डाल दी। और फिर आपको एहसास गुआ कि यह तो गल्त हो गया। मगर वो जो लाल रंग है वो पानी का हिस्सा बन गया है। अब उसको आप सेपरेट नहीं कर सकते। मगर गल्ती हो गई तो क्या करना चाहिए। अगर हम और पानी डालना शुरू कर दें, तो वो लाल रंग डाल्यूट होना शुरू हो जाएगा। और आइस्ता आइस्ता इतना डाल्यूट हो जाएगा, कि आपको वो लाली उसकी दिखाई नहीं देगी। तो वैसे ही, जो भी इन्पुट डाला है, उसको हमने डाल्यूट करना है। तो अगर हम आगे जैसे हमें हैसास होता है, हम अच्छा सोचेंगे, अच्छा करेंगे, वो अच्छा परभाव पड़ेंगे, तो वो अपने आप हमारे अंदर वो नेगटिव सोच डालीूट होती जाएगी। डालीूट होती जाएगी, तो भिर हम जो भी सोचेंगे, that is more, going to be more positive than negative. But अगर वो डालीूट नहीं होई, हम नेगटिव को ही बढ़ाते गए, तो फिर वो नेगटिव सोच बढ़ती जाएगा. बाबा जी, असी जेडियां बाणियां अज पढ़ देयां, सुन देयां, विचार देयां, वो सारे संत महात्मा कल जुग विज पैदा हुए, तो उन्हा ने बाणियां देविच सत्यूग, त्रेता, द्वापर और अन्हा सब जुगा दियां, उन्हा ने पूरी वर्नन किता गया है। इसे वास्ते आम तौरते असी बलीव कर देयां, कि ओ मालिक दा रूप सी, जा खुद मालिक सी, जो इस तर्थी ते आए, पानी भी सानु समझा दिया है, कि जिनने संत आंदे ने, वो ओदा रूप आंदे ने. Today, is there any difference between those saints who talk about satyug, teta, dua, पर, सब कुछ जा सक्दे सिगे, कि अज कल, संत महात्मा अपने अपने अपनों शेयत उन्हा जाहर नहीं कर दे, is there any reason for it? कि जिनने साच्च नहीं बदल सकता है, तो अजरा कि वाकत बदल सकता है, जो सहनु सिखाया जानदा है, वकत दे अनुसार, अलाग-अदाराना दे जरिये समझाया सकता है, अगर ददल सकता है, अगर दे बदल सकता है. बानी वजी चौन जूगी, सच्चो, सच्च सुनाई। अगन जदों कोई गुर्मुख जान आंदा है, तो जिम्मारी की है, कि वक्त दे अनुसार, सार्यान चीजान पेश कीता जावे, और अपन अवस चीजन समझ सकीए, और अपन अमल विच लिया सकीए. आटते आदेको चीज सנते हैं करती है, और अवस वी चीजन सबस्य है, और अशी चौन ही आपना उन्हां भूंप शुच मैंखना है. और अपनी पगति, वार्मुख वास्ते नहीन आन भूंपताय, आपने उदारन दरिये सानु और घ्रतिया घ्रतियाएं। अपने उदारन दरिये सानु समझा सकनु। में अचुल का जए थे ईकमर्ट पान एक तरहनावा मतलों को कहा दिएक हुष्ट हुआ हुष्थ दिएक लगड़ें। माँब आप जा करण गे। क्योंकि ओ बच्चे दी कमजोरी सी गी. और बच्चा अगर ए सोचे, कि मैं बस ऐही पढ़ाई करनी है, मैं दुझी नहीं पढ़ाई करनी है, ओ पास नहीं हो साकता. ओस्ते उत्ते जोर दिता गया, क्योंकि ओदा तालोको दी कमजोरी देनाल सी. तो उसे तरह जिस वक्ट तुझ महापुर्ख बार बार साड़े दर्मियान आए, उन्ना ने उस वक्ट दी कमजोरी देखी. और ओ कमजोरी देख दे होए चंद चीजां दे उत्ते आपने ज्यादा जोर दिता. क्योंकि उस कमजोरी दे उत्ते काबू पावांगे, ताहीं ता सारा कुछ ने बाह सकांगे. मगर अशी की कीता, अशी उन्ना चीजा नू लेके बैगे. तोटालिटी वेच सारा कुछ देखिया नहीं, अगे वदे नहीं. और फिर एक दुझे दी परख भी कीती ता सी किया, अभई उन्ना दा तौर तरीका लागा है, साड़ा लागा है, उदा लागा है, इस करके नहीं मजभब बनगे. मगर जे अपां गहराई वेचे जाये, इन्ना चीजां दा तालुक, इन्ना कमजोरियां दा तालुक ता साड़ी सबता दे नाल सी. और जिन्ना चिर असी उन्ना ते कबू पाके, रुहानियत नू असल माइने विच समझ के, अमल विच नहीं लियावांगे, ता असी उस लक्ष नू हासल कर साकते। सो जमें बच्चे नू भी समझाया जानदा है के पाई, सबक ता तू सारा पढ़ना है, मगर एदे उत्ते ज्यादा ते ज्यादा दे क्योंके तेरी कमजोरी है कि यह उसे तरह है अलग लग, क्योंके वकत विच महापुर खाये, उन्ना ने अलग लग चीजान दे उत्ते ज अपना पूरी तरह सारा कुछ नहीं समझांगे, अपना लक्षनों हासल नहीं कर साकते। वजूर, कर्म कीते बगार असी रह नहीं सकते। और हर कर्म दे पिछे पावना जरूर होती है। इस वासते संतियने कंसेट समझान दे है, inaction, inaction, and action in, inaction यानि कर्म कर दे होए, निशकाम होके करना चाहिए कम नहीं कर रहे है안 उन्नू तुसी काणिवी ओर्काशपाओ अपा, पिछली और जो भी बहुत से हिना को कि एस वास्ता विछ जोन एक्षन के कर्म बनुगा कोई करम बनूँ का। असी अपनी अवस्ता मन और माया तो अगे लेके जाने है। कि जड़ावी कदम अपां करिये, वो किसे सोच या किसे गिंती विच ले आके ना करिये। जिननाचर गिंती है उननाचर करम है। जदो गिंती खतम हो जगी। माँ बच्चे नु प्यार कर दी है, वो इननी गिंती नहीं कर दी है। वो बच्चे देनाल प्यार है। सो जदो अपन अवस्ता विच पांच जाएंगे, मन और माया तो अगे निकलगे, कि जिथे अपना कदम चुकेया है, गिंएक से लिवात लिवाज कर नुदम नुदम करने में, कि खतम अपनक हूद करने की बचकानल पर शुदम नुदमिं अपना करने में हाकोان, फिर रहो आने इसक्वाम हो जूदम करने, वे मुझे, ऐना से बत्सक्वाम कहने हैं, उन्हों इन इन इसकाम कहने हैं आपा। मगर हर एक चीज डिजायर तो शुरू हुं दी है, हर एक चीज चाहत तो शुरू हुं दी है। मालक दी भी चाहत ता एक चाहत है। और जिननाचर मालक दी चाहत नहीं होगी ता अगे के में मत आँगे। मगर है था चाहत, नहीं? तो चाहत एस वस्ता विच चाहत होगी, एस वस्ता विच डिजायर होगा. मगर आपने जिन्ने भी डिजायर्स, जड़ी चाहत है, उन्हों चैनलाइज करें. कि आपने यह हुजी चीज़ मंगिए, जड़ा आके बोज ना बंचे, 64 करें यह हुजी हुजे चाहत है, जड़ा आके बेडरीन आपनाटी नालाईचा, मैंन lifting बान-ाटी सफिर्चल में चाहत है, त är थास कि केज大家好ा मैं पतरने थाले कृड़ीजि़ मुन्गड़ा है, एस वक्त मांग होगी, बट एहो जी मांग रखो, जड़ी सनु उत्ते लेके जागे। और बानी चाप ने क्या मांगूं कुछ थिर ना रहाए। की मंगना है? यह ते साथता किसे चीज ने नहीं देना? साथता सिर्फ एक मालिक ने देना है। तो सोच ने जिननाचिर असी सुरत ने सोच ने लेके लिए लेके, असी मन और मया तो उत्ते नहीं कर दे, करम भी बनुगा, डिजायर भी होगी, हसाबकता कि देना पहुगा। भाई, सौख जा तरीका यह नहीं कि सौच राख किते निसानने काम कर नहीं है। सौख तरीका यह नहीं कि सद्गुर्दे निम्मत ओके काम करें जो कितानों इस सेवा समझ के करें। तुद बिन होर कुछ मंगना, सब दुखां दे दुख, दे नाम से तोखिया, उत्रे मान दी पुख. मालिक तो मालिक नू मंगांगे, फिर उदी जिम्मारी है। असी करांगे साथी जिम्मारी है। इसे करके ता बार बार किया जंदा के पाने चराओ, पाना मन्ने सदा सुख हो है। Thank you, sir. हमारा वीडियो अपको कैसा लगा आपने विचार हमारे कमेंट बोक्स में जरूर लिखेगा। और राधा स्वामी सिसंग ब्यास से जुड़ी है अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।